हमारे राष्ट्रिय गौरो हमारे राष्ट्रिय चिन और प्रतीक हमारे राष्ट्रिय प्रतीक हमारी पहचान और विरासत के मूल भूत हिस्से हैं विश्व भर में बसे सभी भारती इन राष्ट्रिय प्रतीकों पर गर्व करते हैं क्योंकि ये प्रतीक हर भारती के हिर्दय में गौरों और देशभक्ति की भावना का संचार करते हैं हमारा राश्ट्री यद्वज तीन रंगों से बना है इसलिए हम इसे तिरंगा भी कहते हैं इसमें सबसे उपर के सरिया बीच में सफेद और सबसे नीचे गहरा हरा रंग है धज की चोड़ाई और लंबाई का अनुपार दो अनुपार तीन है सफेद पट्टी के केंद्र में गहरे नीले रंग का चक्र है चक्र में 24 तीलियां है भारत के वर्तमान ध्वज को भारतीय राष्ट्रिय ध्वज के रूप में 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया राष्ट्रीय पक्षी मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है मोर के अद्भुत सौंदरी के कारण ही 26 जनवरी 1963 को भारत सरकार ने इसे राष्ट्रीय पक्षी घोशित किया राष्ट्रीय पुश कमल है इसे प्राचिन काल से ही भारतीय संस्कृति में शुब का प्रतीक माना जाता है राष्ट्रीय पशु भारत का राष्ट्रीय पशु बाग है बाग शक्ति का प्रतीख है इसके शरीर पर काली धारिया होती हैं वर्ष 1973 में इसे राश्ट्रीय पशुगोशित किया गया था भारत का राश्ट्रीय व्रिक्ष बर्गद है बर्गद सबसे लंबी आयुवाला एवं विस्तरित क्षेत्र में फैला हुआ व्रिक्ष होता है गंगा नदी हमारी राश्ट्रीय नदी है इसे भारत सरकार द्वारा नवंबर 2008 में राष्ट्रिय नदी का दर्जा दिया गया राष्ट्रगान श्री रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रजित जन गण मन भारत का राष्ट्रगान है बारत सरकार द्वारा राष्ट्र टैगोर द्वारा राष्ट्रगान है बारत सरकार द्वारा राष्ट्र टैगोर द्वारा राष्ट्रगान है जए हैंदे जए हैंदद्र द्वारा राष्टर कईक्ट्रगान है झाल वैठीड़ के दिए हैंदे जए हैंदे आजए लड़ लवता बड़ता है